अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। तो ईद आने वाली है, तो ईद की दावत के लिए मैं आज लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए चने की दाल के बड़े के बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी। ये चने के दाल के दही बड़े जो है ये बहुत ही ज़बरदस्त से बनते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो चलिए फटाफट से इसको बना लेते हैं बिना देर करे। अगर उससे पहले चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही इसे अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम चने की दाल ली है, जिसको मैंने ओवरनाइट भिगो दिया था अच्छे से वॉश करके। अब यहाँ पे मैंने लिया है, ये मैंने दो प्याज लिए हैं, छः लहसुन की कलियाँ ली और थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का लिया है। इन सबको मिक्सर जार में डालकर थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेना है, ठीक इस तरीके का। अब यहाँ पे मैंने इसमें डाला है दो चुटकी हींग, साथ ही में डाला आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और साथ ही में डाला है नमक जो कि है स्वाद अनुसार। उसके बाद मैंने इसमें डाला है चार हरी मिर्ची जिसे मैंने बारीक काट लिया था। इसके साथ मैंने इसमें दो चम्मच के करीब इसमें मैंने हरी धनिया पत्ती डाली है। अब इन सबको यहाँ पे अच्छे से कर लेंगे मिक्स और तकरीबन पाँच मिनट के लिए इसको बहुत ही अच्छे से फेंटेंगे, क्योंकि जितना इसे फेंटेंगे उतना ही ये जो दही बड़े बहुत ही हमारे जो है सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ही फूले फूले बनेंगे। पाँच मिनट हो गए, मैंने बैटर को अच्छे से फेंट लिया। अब इसको साइड में रखते हैं पाँच मिनट के लिए, उसके बाद इसको डीप फ्राई करेंगे। अब यहाँ पे बना लेते हैं अपनी टमाटर और खजूर की चटनी। यहाँ पे टमाटर मैंने लिए हैं पाँच और खजूर मैंने लिए डेढ़ सौ ग्राम। अब इस दोनों को डाल के मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और हाँ, यहाँ पर जो मैंने खजूर यूज़ किए इसको मैंने गर्म पानी में इसकी बीजें निकाल कर आधा घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे। ये देखिए, इसका मैंने एक पेस्ट बना लिया। अब लेंगे कढ़ाई और उसमें डालेंगे तीन चम्मच तेल। तेल जब हल्का गर्म हो गया है उसके बाद मैंने इसमें डाला आधी चम्मच कलौंजी और इसके साथ ही मैंने इसमें डाला आधी चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा जब चटक गया है उसके बाद इसमें मैंने टमाटर और खजूर का पेस्ट डाल दिया है। इसके साथ ही इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। अब इसको तकरीबन एक मिनट तक के पकाएंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। इसके साथ ही इसमें जाएगा नमक, जो कि मैंने लिया है स्वाद अनुसार। इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स और आंच को रखेंगे मीडियम और इसको ऐसे ही चलाते हुए तकरीबन छः से सात मिनट तक के पकाएंगे।
सात मिनट हो गए हैं चटनी को पकाते हुए। अब मेरी चटनी जो है वो अच्छे से पक चुकी है, इसका बहुत अच्छा कलर भी आ चुका है। तो अब मैंने इसको अलग से बर्तन में निकाल लिया है। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त सी बनकर तैयार हुई है हमारी चटनी। अब यहाँ पे मैंने लिया है साढ़े तीन सौ ग्राम दही और उसमें मैंने डाला है आधा चम्मच काला नमक। इसके साथ ही इसमें मैंने आधा कप पानी डाला है और अब इसको अच्छे से फेंट लेना है। तकरीबन दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से फेंट लेंगे। ये दही बड़े जो है खाने में बहुत ही लजीज लगते हैं। आप लोग ईद की दावत में इसको ज़रूर से शामिल कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। तीन मिनट हो चुके हैं, मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया है। अब इसको रख देगा साइड पर और जो मैंने दही बड़े का बैटर मैंने तैयार किया था अब इसको डीप फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर तेल जो है वो मेरा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैंने यहाँ पे अपने दही बड़ों को तलना शुरू कर दिया। यहाँ पर आँच को रखेंगे मीडियम। एक एक करके अपने दही बड़ों को कढ़ाई में डाल देंगे और मीडियम आंच पर ही इनको एक तरफ अच्छे से पाँच मिनट तक के सिकने देंगे। पाँच मिनट बाद ही इनको पलटेंगे। पाँच मिनट हो गए, मैंने दही बड़ों को पलट दिया है। ये देखिए कितने अच्छे फूले फूले बनके तैयार हुए हैं, देखने में ही बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अब दूसरी तरफ भी इसको ऐसे ही पाँच मिनट तक के पकने देंगे। ये देखिए कितना अच्छा इसका गोल्डन कलर आ चुका है। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। वे वड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। ये देखिए खाने में बहुत ही लजीज लगते हैं। आप लोग इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। देखिए मैं इसे दबा कर दिखा रही हूँ कितने सॉफ्ट बनते हैं, बहुत ही फूले फूले होते हैं। तो चलिए बिना देर करे अपने दही वड़ों को बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है पानी और दही वड़ों को इसमें एक एक करके डाल देंगे और तकरीबन एक मिनट तक के इसमें सोख होने देंगे। इसके बाद इसे हल्के हाथों से दबा लेंगे और इसको प्लेट पर निकाल लेंगे। इस रेसिपी को आप लोग ईद में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही लजीज लगती है और मेहमान आएंगे ना और जब वो इसे खाएंगे तो वो बहुत ही खुश हो जाएंगे और आपकी तारीफ़ें करेंगे। अब इसके ऊपर अपनी दही को डाल देंगे। यहाँ पर दही को आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको दही ज़्यादा लेनी हो तो आप ज़्यादा डालें, इसमें कम लेनी हो तो कम डालें, वो आपके ऊपर है। इसके बाद जो मैंने यहाँ पे खजूर और टमाटर की चटनी तैयार की थी वो इसके ऊपर डाल देंगे।
अब यहाँ पर इसके ऊपर Hari Chutney डाल देंगे। ये Hari Chutney जो है ये मैंने इसका वीडियो बनाकर पहले शेयर किया है आप लोगों से। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से इस रेसिपी को ले सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें डाला है भुना ज़ीरा और इसके साथ ही मैंने इसके ऊपर डाला है सेव। इसको अच्छे से सेव से सजा देंगे और ये देखिए हमारी जो चटपटी सी चाट है ये बनकर तैयार हो चुकी है। इस चटपटी सी चाट को इस ईद में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये चटपटी चाट कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.